हेलो फ्रेंड्स, मैं आपका मेंटोर A.K.Singh और आज फिर हम अपने TGT SST की तैयारी करेंगे। और TGT SST में क्या देख रहे हैं हम, NCERT को कवर कर रहे हैं, यानी कि NCERT कवर कर रहे हैं। और NCERT में हमारी क्लास सिक्स की NCERT पूरी कंप्लीट हो चुकी है। अब हम इसी श्रृंखला में क्लास सेवन्थ की NCERT कर रहे हैं कवर, यानी पहले हम पॉलिटिकल, फिर ज्योग्राफी और फिर हिस्ट्री की NCERT कवर करेंगे। यानी पॉलिटिकल की NCERT में आज हमारा है तीसरा चैप्टर, यानी कि थर्ड चैप्टर को देखना है। और थर्ड चैप्टर में हमारा क्या है, राज्य शासन कैसे काम करता है, यानी कि राज्य का जो शासन होता है वो कैसे काम करता है, ये आपको इस चैप्टर में बताया गया है। इसमें कुछ पॉइंट आपके जो इंपॉर्टेंट है, जो कहीं ना कहीं आपसे पूछे जाते हैं और जो कहीं ना कहीं पूछे गए हैं वो आपके देखते हैं। इसमें सबसे पहली बात आपको पता होना चाहिए जो जो शासन की प्रक्रिया है, शासन की प्रक्रिया में यानी कि हर साल क्या है, सॉरी हर साल बोल रहा हूँ, जेठालाल की तरह, यानी कि जैसे भीड़े ने एक बार कह दिया था कि मैं हर साल वोट देता हूँ, उस तरह मैं भी ये कहने वाला था। देखो हर बार क्या होता है कि पाँच साल में एक बार जब चुनाव होता है, पाँच साल के लिए एक आप क्या चुनते हो, सीएम चुनते हो, ठीक है, सीएम और पीएम पाँच पाँच साल के लिए जब आप चुनते हो तो कहीं ना कहीं आप वोट देने जाते हो सीएम और पीएम के लिए, और वो क्या होते हैं, जनता द्वारा चुने जाते हैं। तो जनता द्वारा क्या चुने जाते हैं, राज्य के लिए क्या है सीएम और आप आपके देश के लिए पीएम। तो राज्य स्तर की बात करें तो राज्य स्तर में आप कहीं ना कहीं सीएम को चुनते हो। तो सीएम क्या करता है, यानी कि सीएम की बात आती है। अब इसी में क्या आता है, विधायक कौन होते हैं, विधायक के ऊपर क्वेश्चन पूछा जाता है। और विधायक के आपको क्या है, विधायक जिसे एमएलए कहा जाता है। एमएलए की फुल फॉर्म क्या है आपसे पूछे जाते हैं, मेंबर ऑफ लेजिस्लेटिव असेंबली। ये आप लिख लीजिए क्योंकि ये क्वेश्चन कई बार TGT में भी पूछा गया है, आपके पीआरटी में भी पूछा गया है, और आपका जो सीटेट के एग्ज़ाम हुए हैं उसमें भी कहीं ना कहीं, यानी कि टेट एग्ज़ामों में भी कई बार पूछा गया है। तो ये आपसे पूछा जाता है। जैसे कि आपका क्या है निर्वाचन क्षेत्र, जैसे कि आपका क्या है, जैसे अब आपके चुनाव होने वाले हैं, अभी आपके चुनाव किसके होने वाले हैं, आपके चुनाव होने वाले हैं प्राइम यानी पीएम के, ठीक है। तो पीएम के चुनाव होने वाले हैं, तो पीएम के चुनाव होने वाले हैं तो आपके निर्वाचन क्षेत्र की बात आई। जैसे कि भारत में हर राज्य में एक विधानसभा होती है और क्या है, हर राज्य के कई निर्वाचन क्षेत्र में बटा हुआ है। उदाहरण के लिए यह यानी कि ये मैप दिखाया गया है, मैप में क्या है अड़सठ निर्वाचन क्षेत्र बांटा गया। निर्वाचन क्षेत्र जिसमें जनता एक प्रतिनिधित्व चुनती है जो क्या है विधानसभा का सदस्य यानी विधायक क्या बन जाता है। क्या होता है, विधायक या विधायक बन जाता है। फिर आता है जैसे कि सॉरी ये इस मैप के बारे में बात करें, यानी कि इस मैप के बारे में बात कर रहा है, ठीक है। चलिए आगे आता है बहुमत। बहुमत क्या होता है, जैसे कि आपका मान लीजिए आपने आ, क्लास में मॉनिटर की बात करी होगी, या तो मॉनिटर आपको देखा होगा कि वोट के हिसाब से होता है, या फिर आपको बहुत सारी जगह देखा होगा पढ़ाई के हिसाब से होता है। तो आपके मान लीजिए चालीस बच्चे हैं, ठीक है, और क्राइटेरिया क्या है, यानी कि बीस से फिफ्टी परसेंट हो जाएगा, ठीक है, बीस से फिफ्टी परसेंट हो जाएगा और तीस वोट चाहिए। तो क्या है, जो तीस वोट है यानी कि बहुमत क्या है, तीस वोट का, तीस वोट के अनुसार जो भी तीस वोट पा लेगा वो कहीं ना कहीं एक तरह से क्या है, यानी कि वो चुना जाएगा। और विरोधी पक्ष क्या होता है, विरोधी पक्ष ये होता है यानी कि जैसे कि मान के चलिए जो व्यक्ति जीतेगा, जैसे कि जो व्यक्ति क्या है जीता है, तो जो जीता है वो क्या हो गया उसका यानी कि वो मेंबर हो गया, और जो उससे मतलब हार गया है वो क्या है विरोधी पक्ष में बैठेगा। तो कहीं ना कहीं विरोधी पक्ष का ये कॉन्सेप्ट है। जैसे कि मान के चलिए अभी कौन कोई सी पार्टी जीतती है तो जो जीतेगा वो क्या है बहुमत से जीता है, और या फिर यानी कि बहुमत मतलब पूर्ण जो क्राइटेरिया है वो उससे कहते हैं बहुमत, ठीक है। और जो कहीं ना कहीं उसके यानी कि विरोधी पक्ष में बैठेगा तो उसका विरोधी पक्ष के यानी कि जो हार के एक तरह से विरोधी विरोधी पक्ष में, और विरोधी विरोधी पक्ष का भी बहुत महत्व होता है, क्योंकि देखो जब एक पावर मिल जाती है तो पावर में क्या होता है कहीं ना कहीं गलत काम या फिर इस तरह की चीज़ें भी होने लगती है, तो इसलिए कहीं ना कहीं विरोधी पक्ष का भी होना ज़रूरी है। तो क्योंकि विरोधी पक्ष क्या करता है कि आप ये गलत कर रहे हो, ये उसके लिए आवाज़ उठाने की बात करता है विरोधी पक्ष, ठीक है। चलिए आगे चलते हैं। विधानसभा में एक बहस, यानी विधानसभा की बहस के बारे में हमें इतना नहीं पढ़ना क्योंकि ये कहीं ना कहीं इम्पोर्टेंट नहीं है, ठीक है, छोड़ दीजिए इसे। फिर आता है सरकार, सरकार के ऊपर यानी सरकार के ऊपर क्वेश्चन आजकल देखने के लिए मिलता है, नहीं तो वैसे यूपी में एक क्वेश्चन आता है सरकार शब्द किससे बना हुआ है, तो आपसे वो पूछा जाता है, ये आता है। फिर आता है यानी कि आगे देखते हैं और क्या इंपॉर्टेंट है, ठीक है, यहाँ तक आपकी आ गई बात। फिर आता है यानी कि थोड़ा सा और नीचे चलते हैं, यानी कि लोकतंत्र में विधायकों की एमएलए के रूप में जनता अपने प्रतिनिधित्व चुनती है, यानी कि आप क्या है प्रतिनिधित्व चुनेंगे और प्रतिनिधित्व चुन के कहीं ना कहीं वो क्या है आपकी आवाज़ उठाने की काम करेंगे। देखिए ये है कहीं ना कहीं आपका क्या, और ये जो जब मैं सी टेट की क्लास पढ़ा रहा था या फिर एक तरह से सी टेट की बात कर रहा था, ये जो चित्र है ये केवी नंबर टू यानी कि केवी नंबर टू AFS Hindon का चित्र है, और ये सेक्शन था सेक्शन नंबर बी, ठीक है, सेक्शन बी के स्टूडेंट है, यानी कि हमारी क्लास के ही, सॉरी हमारे सेक्शन के ही, मतलब जब ये सिक्स मैक्सिमम सिक्स या सेवन्थ के उस टाइम के बाद सेवन्थ होगा या सिक्स्थ होगा, सेवन्थ है शायद से, तो हम मैं सेक्शन बी सी में था और ये सेक्शन बी के बच्चों का कहीं ना कहीं फ़ोटो लिया गया है और आज क्या है उनके चित्र आपको देखने के लिए मिल रहे हैं, ठीक है। चलिए आगे चलते हैं। वॉलपेपर के यानी कि एक तरह से पेपर की चित्र के बारे में बताया गया और ये कहीं ना कहीं इस चीज़ के बारे में देखिए ये लिख रहा है आपके ये क्या कहा गया देखिए सिक्स क्लास में मैं कह रहा हूँ ना, महामारी के विषय में वॉलपेपर के कक्षा छः बी केंद्रीय विद्यालय क्रम दो इंडियन एयरफोर्स के उत्तर प्रदेश के विद्यार्थी, ठीक है, ये आपके सामने। और उसी टाइम पर मैं यानी कि सिक्स्थ सी में था, यानी सी ए सेक्शन सी में हम थे या सेक्शन बी क्लास के बच्चे का जिक्र करा गया है। तो ये पूरा का पूरा चैप्टर क्या है, सिर्फ इसमें से दो क्वेश्चन इंपॉर्टेंट आएंगे। एक तो आपका क्या है, आपसे पूछा जाता है यानी कि विधायक एमएलए का नाम पूछा जा सकता है, और सरकार के जो स्तर है यानी कि राज्य सरकार किस तरह काम करती है। देखो राज्य सरकार इस तरह काम करती है, आपने सुना होगा कि एक क्या है जो कुछ हिस्सा यानी कि सरकार के हाथ में होता है, जैसे क्या है सर, आ, सरकार के कार्य या सरकार के जो होते हैं वो कर लेती है, ठीक है, या फिर एक तरह से टैक्स लेती है, यानी कि राज्य सरकार क्या कर रही है, टैक्स लेती है। एक क्या है, राज्य सरकार को कहाँ से मिल रहा है, स्टेट गवर्नमेंट से, सॉरी स्टेट गवर्नमेंट बोल रहा हूँ, सेंट्रल गवर्नमेंट से, यानी कि सेंट्रल गवर्नमेंट से क्या होता है, आ, कुछ हिस्सा मिलता है। तो कहीं ना कहीं जो स्टेट गवर्नमेंट, जैसे कि स्टेट गवर्नमेंट है, आपने देखा होगा पेट्रोल के दाम हर जगह अलग है, ठीक है, और जो आपका लीकर सेक्शन है उसमें भी कहीं ना कहीं हर जगह दाम अलग है। आर्ट यानी रोड टैक्स आपने देखा होगा, जैसे आप गाड़ी खरीदने जाते हो कि बहुत सारी जगह रोड टैक्स कम है, बहुत सारी जगह रोड टैक्स ज़्यादा है, तो वो भी अलग है। क्यों? क्योंकि कहीं ना कहीं जो स्टेट गवर्नमेंट होती है, स्टेट गवर्नमेंट के भी कुछ कर, जो कर होते हैं जो कहीं ना कहीं कहीं ना कहीं अलग होते हैं, और अलग होने का कारण भी आपका यही है जो क्या है कर से क्या है वो जो आप क्या करते हो कर अदा करते हो, जैसे आप और हम कर अदा करते हैं उसी से कहीं ना कहीं उनका स्टेट गवर्नमेंट का रेवेन्यू इकट्ठा होता है, रेवेन्यू से कहीं ना कहीं वो यानी कि हमें सुविधा प्रदान करती है। जैसे कि आपका क्या बहुत सारी सुविधाएं हैं, फैसिलिटी हैं, पार्क्स हैं, तो ये क्या है सड़क हैं, जिसे आप गढ़ुंचे कहते हैं उनसे वो हैं, नालियाँ हैं, तो वो कहीं ना कहीं स्टेट गवर्नमेंट में तभी आपके जो रेवेन्यू यानी कि आप जो टैक्स जमा कर रहे हो उससे अदा हो रहे हैं, ठीक है। तो मेनली यही आपसे पूछा जाता है, मेनली एक ही क्वेश्चन पूछा जाएगा, क्योंकि देखो जितना भी TGT में सेक्शन आता है, TGT के सेक्शनों में सबसे ज़्यादा पूछा जाता है आपका क्या, पॉलिटिकल ना के बराबर पूछा जाता है, यानी कि सौ नंबर का पेपर पॉलिटिकल मैक्सिमम दस क्वेश्चन बीस क्वेश्चन आ जाएंगे। सबसे ज़्यादा पूछा जाता है ज्योग्राफी और हिस्ट्री से, ठीक है, इस चीज़ का ध्यान रखना, इसलिए आपको ज़्यादा क्वेश्चन आपको देखने को मिलती हैं, ठीक है बच्चों। चलिए आशा करता हूँ आपको वीडियो पसंद आई, वीडियो पसंद आए तो लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। Thank you.